So hello everyone and welcome to the first lecture of the Samagam <laughs> Initiative 2.0। तो समागम में हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं ANCIENT HISTORY से, जैसे कि मैंने बताया था, और यहाँ पे हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं द STONE AGE से, ठीक है। और कैसे चीज़ें करेंगे वो समझ लेते हैं, बिकॉज पहला लेक्चर है पह-, आ, नए बैच का और पहला सब्जेक्ट है, पहला क्लास आपका, सब कुछ पहला पहला ही है। तो समझ लेते हैं कैसे हम चीज़ें यहाँ पे करने वाले हैं, खासकर ANCIENT HISTORY में हम किस तरह से चीज़ें करेंगे। तो ANCIENT HISTORY में यहाँ पे मैं सोर्स लेने वाला हूँ जो आपकी एन सी ई आर टी है, आर एस शर्मा वाली, ठीक है। तो इसको एज अ सोर्स मैं यूज़ करने वाला हूँ और उसी के थ्रू यहाँ पे आपको पढ़ाने वाला हूँ। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि मैंने कुछ चीज़ें हाईलाइट कर रखी हैं। अ, अब क्वेश्चन ये आता है कि क्या हमें ये सर पढ़नी है, नहीं पढ़नी है, क्या सारे जो डाउट्स हैं आपके कि हमें बुक रेफ़र करनी कि नहीं करनी। देखिए, आई वुड हाईली एडवाइस कि बिल्कुल आपको ये पढ़ना है, साथ साथ इसी पर्टिकुलर बुक से जो ये मैं आपको आपके साथ शेयर करूँगा। अब ये जो मैंने हाईलाइट किया है ये वो पोर्शंस है जहाँ से क्वेश्चंस आने के ज़्यादा चांसेस हैं, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, जो डेटा है, कोई फैक्ट है जहाँ से क्वेश्चन डायरेक्टली उठ सकता है। तो इसको हाईलाइट करने का पर्पस ये है कि जब मैं आपके साथ इसको शेयर करूँगा, आप इसको पढ़ेंगे या तो सॉफ्ट कॉपी या फिर हार्ड कॉपी, जिस भी फॉर्मेट में आप पढ़ना चाहें, ऑनलाइन आई थिंक ये बुक मिल जाएगी, नहीं होगा तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, बाकी आप देख लीजिएगा। और, अ, वैसे तो मैं इसको अवेलेबल करवा दूंगा आपको, आपका जो प्राइवेट टेलीग्राम ग्रुप है वहाँ पे डाउनलोड के लिए, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं यही सेम, ठीक है। अ, मतलब नॉन हाईलाइटेड भी नहीं होगा तो मैं हाईलाइटेड वाला तो शेयर करूँगा ही चैप्टर वाइज, तो आप कोशिश करिएगा कि उसी से पढ़िएगा, या फिर अगर आप हार्ड कॉपी से रेफ़र कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, तो वही सेम पोर्शन को आप अपने उसमें हाईलाइट कर लीजिएगा, ठीक है। स्टार्ट करते हैं फिर द STONE AGE से हम लोग यहाँ पे स्टार्ट करने वाले हैं। बाकी अगर किसी का कोई भी डाउट है, और ये लेक्चर जो है इसको मैं, अ, डाल दूंगा यूट्यूब पे भी, सो that, अ, क्योंकि काफ़ी लोगों का क्वेरी यूट्यूब पे भी आ रहा था, तो सो that उनका भी क्वेरी आ जाए, तो कमेंट सेक्शन में आप ड्रॉप कर सकते हैं। बाकी तो आपको पता है किस तरह से चीज़ें होने वाली, जैसे यहाँ पे आप चीज़ें जो करेंगे आप पढ़ लीजिए, उसका शाम को आपको क्विज़ देखने को मिलेगा PARMAR OFFICERS टेलीग्राम पे, एंड संडे को जो भी हम मंडे टू फ्राइडे जो चीज़ें कवर करेंगे उसका संडे को टेस्ट होगा आपका, ठीक है। वो एप्लीकेशन पे होगा जो लोग भी एनरोल्ड हैं समागम 2.0 में। एंड काफ़ी लोग अब, अभी तक आई थिंक एनरोल नहीं होंगे, मैं कोई फोर्स नहीं कर रहा हूँ। अगर जिसको एनरोल होना है तो देख लीजिएगा, कोड, कोड CDS24 मैंने बताया था, इस कोड को अप्लाई कर दीजिएगा अगर लग रहा होगा तो, बाकी मुझे अभी पता नहीं है एक्सपायर हो गया कि नहीं हो गया, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं यहाँ पे किस चैप्टर से स्टार्ट लेने वाले हैं, तो STONE AGE से स्टार्ट लेने वाले हैं, जिसको कि हम हिंदी में पाषाण युग के नाम से भी जानते हैं। अब ये जो पाषाण युग के नाम से जिसको हम जानते हैं, इसको हम तीन फेजेस में डिवाइड करते हैं। कौन-कौन से फेजेस इसको बोलते हैं? एक तो ओल्ड STONE AGE, Then late stone age या फिर मिडिल STONE AGE, और हम बोलते हैं एक न्यू STONE AGE। ये जो हमने क्लासिफिकेशन किया, ये जो हमने डिवीजन किया, ठीक है। और एक चीज़ कि यहाँ पे मैं आपके साथ माइंड मैप भी अटैच करने वाला हूँ, साथ ही साथ ये जो आपको पीडीएफ मिलेगा इसके एंड में आपको माइंड मैप भी मिल जाएगा, सो that आपको रिवाइज़ करना हो अभी या फिर कभी भी आप क्विकली रिवाइज़ कर सकते हैं। नोट्स बनाने की नहीं, ये कम्प्लीटली सब्जेक्टिव है, ये मैंने हाईलाइट कर रखा है इसीलिए, ताकि अगर आप नोट्स ना बनाना चाहें, क्योंकि अभी इस बार के CDS के लिए टाइम कम है ना, अगर हम देखें तो पूरे चार महीने भी नहीं है, तो इस कम टाइम में अगर आप इसको यूटिलाइज़ करना चाहते हो तो मेरे हिसाब से तो आपको ये जो हाईलाइटेड पोर्शन ये इसीलिए मैं करके आपको दे रहा हूँ, सो that आप नोट्स ना बनाएँ और जब भी रिवाइज़ करें तो माइंड मैप आपको मिलेगा और ये हाईलाइटेड फॉर्म में मिलेगा, तो आप रिवाइज़ कर सकते हैं। तो जब भी मैंने ड्रॉ किया था वो मैंने क्या ड्रॉ किया था कि भाई तीन पार्ट में इसको डिवाइड किया गया है ना, old stone age, late stone age और न्यू STONE AGE। लेट को मिडिल STONE AGE भी बोलते हैं। ये हमने किस बेसिस पे किया? ये हमने इस बेसिस पे किया कि भाई वो किस तरह के स्टोन टूल्स का यूज़ कर रहे थे। यहाँ पे देखेंगे रॉ फॉर्मेट में, यहाँ पे थोड़े फ्लेक टेक्नोलॉजी डेवलप हो गई थी और यहाँ पे पॉलिश्ड स्टोन का यूज़ करने लगे थे, स्टोन में पॉलिश। अब इसको STONE AGE ही क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि यहाँ पे लोग जो अभी मतलब जो अर्ली ह्यूमंस थे वो स्टोन्स का ही यूज़ सबसे पहले स्टार्ट किए, तो उनको मेटल के बारे में नहीं पता था, उनको धातुओं के बारे में नहीं पता था। अब ओल्ड स्टोन या फिर मैं बोलूँ कि STONE AGE चालू कब से होती है ये, तो अक्रॉस द वर्ल्ड अगर हम देखें तो ह्यूमंस ये माना जाता है कि अफ्रीका में सबसे पहले आते हैं साढ़े तीन मिलियन साल पहले। लेकिन इंडियन सब कॉन्टिनेंट की अगर बात करें इंडिया में तो रफली पाँच लाख बीसी का मतलब क्या होता है वो समझ लीजिए। तो ये टाइमलाइन होती है ईयर को डिनोट करने के लिए। जीसस क्राइस्ट जब जन्म हुआ था उनका तो मान लो ये ज़ीरो, अ, साल है, इससे पहले के जो साल है उनको हम बीसी से डिनोट करते हैं और इसके आगे वाले सालों को हम AD that is anno Domini से डिनोट कर, डिनोट करते हैं। इसको हम बीसीई भी बोलते हैं और इसको हम सीई भी बोलते हैं, कॉमन एरा भी बोलते हैं। ध्यान इस बात का रखना है हमें कि जब हम बीसी में आगे बढ़ते हैं, जैसे मान लो कि पाँच हज़ार बीसी है, तो आगे जब हम बढ़ेंगे हज़ार साल बाद चार हज़ार बीसी आएगा, हज़ार साल बाद तीन हज़ार बीसी आएगा। यानी कि जैसे कि अगर मैं बोलता हूँ कि आज से हज़ार साल बाद कौन सा साल होगा, तो क्या होगा, तीन हज़ार चौबीस होगा। अभी दो हज़ार चौबीस चल रहा है तो यानी कि मैंने हज़ार जोड़ दिया, लेकिन बीसी में तो हम आगे जाने पे घटा रहे हैं बिल्कुल। अब ऑब्वियसली सोचिए पाँच हज़ार, चार हज़ार, तीन तीन हज़ार, दो हज़ार, हज़ार, और तभी तो ज़ीरो आएगा, एंड एडी में आपका बढ़ता चला जाएगा। क्लियर? तो पाँच लाख बीसी ये माना जाता है, पाँच लाख ईसा पूर्व इतने साल पहले यहाँ पे मैन सबसे पहला इंडियन सब कॉन्टिनेंट में देखने को मिलता है। He use tools of unpolished, unpolished अभी तक टूल्स यूज़ हो रहे थे, ठीक है, इसको मैं हाईलाइट कर देता हूँ। यहाँ पे अनपॉलिश्ड टूल्स यूज़ हो रहे थे, ठीक है, and, uh, undressed rough stones which have been found in the South India and the सोन, ठीक है, इन दी इन दी सोन और सोहन जो वैली आपको देखने को मिलेगी कहाँ पे, पाकिस्तान में, ठीक है। तो यहाँ पे अभी आ, पहले सबसे पहले यहाँ पे पीलियोलिथिक, इसी को हम बोलते हैं पीलियोलिथिक, आपको बता दूँ, ठीक है। इसी को ही हम बोलते हैं पीलियोलिथिक एज, जो ओल्ड STONE AGE होता है, पीलियोलिथिक, ठीक है। तो अब एक बार क्वेश्चन भी इस तरह से बेसिक सा पूछ लिया था CDS में कि भाई इसमें से न्यू STONE AGE क्या है, तो वही नियोलिथिक थी वो, ठीक है, या फिर नियोलिथिक का मतलब क्या है, तो उस तरह से पीलियोलिथिक आपको पता होना चाहिए। तो Paleolithic sites have also been discovered in Kashmir, Kashmir में भी पीलियोलिथिक साइट्स मिलती हैं, तो ये चीज़ थोड़ा सा ध्यान रखना। इसीलिए मैं पढ़ने के बोल रहा हूँ क्योंकि मैंने जो हाईलाइट की हैं उनका बेसिस अभी तक के क्वेश्चंस हो सकते हैं या फिर बाकी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए, लेकिन यूपीएससी तो कहीं से भी क्वेश्चन पूछ सकता है ना एनसीईआरटी का को बेस बना के, तो इसलिए हमें सारी चीज़ें पढ़नी सो that अगर कहीं से भी क्वेश्चन बन गया तो एक जनरल अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो जाए हमारे दिमाग में कि हाँ भाई अगर मान लो कि आ गया क्वेश्चन कि भाई कश्मीर में कोई नियोलिथिक, कोई पीलियोलिथिक साइट नहीं मिली है, तो आपके दिमाग में होगा तो यार नहीं यार पढ़ा तो था कि कश्मीर में है, ठीक है। अब ये चीज़ें हैं कि वो इंपॉर्टेंट है कि भाई सोहन और फिर सोहन वैली पता होनी चाहिए कि हाँ ये पाकिस्तान में है, ठीक है। The chips of stone were pebbles used for hunting, cutting and other purposes, यानी कि ये जो आ, लोग थे या फिर एक यहाँ पे के जो लोग थे वो हंटर्स एंड गैदरर कम्युनिटी थी। अभी तक ये लोग को एग्रीकल्चर के बारे में कुछ नहीं पता था। सबसे पहले इन्होंने हंटिंग एंड गैदरिंग से मारते थे, खाते थे, ठीक है। Hunter and gatherer, no knowledge of cultivation, ठीक है। और ये कब तक चला पीलियोलिथिक? आठ हज़ार बीसी तक, आठ हज़ार ईसा पूर्व तक चला। अब ये इंडियन सब कॉन्टिनेंट की बात हो रही है, जैसे मैंने आपको बताया कि भाई जैसे अफ्रीका में तो साढ़े तीन मिलियन साल पहले स्टार्ट हो गया था, तो वहाँ पे बहुत ही पहले पूरा ओल्ड STONE AGE आ गया होगा, ठीक है। तो ये इंडियन सब कॉन्टिनेंट के पर्पज से या फिर इंडियन सब कॉन्टिनेंट की यहाँ पे बात हो रही है। Paleolithic tools which could be as old as one lakh B C have been found in the Chota Nagpur plateau. ये छोटा नागपुर प्लेट्यू कहाँ पे है तो जिन लोगों को नहीं पता है, क्योंकि अभी ज्योग्राफी तो हम लोगों ने पढ़ी नहीं, तो छोटा नागपुर प्लेट्यू आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। जो झारखंड और उड़ीसा वाला जो रीजन है ये छोटा नागपुर प्लेट्यू में ही आता है, ठीक है। Such tools belonging to the twenty five thousand B C to ten thousand B C have been found in the Kurnool district of Andhra Pradesh. तो ध्यान रखना कि कर्नूल आपकी ये क्या है, आंध्र प्रदेश में है और ये पीलियोलिथिक साइट है, ठीक है। पच्चीस हज़ार बी सी से लेकर दस हज़ार बी सी तक के यहाँ पे स्टोन टूल्स मिलते हैं भाई, जो कार्बन डेटिंग वगैरह मेथड से हम पता लगाते हैं कि भाई इसकी एज कितनी है। And it is about fifty five kilometre from Kurnool. In association with them bone implements and animals remains have also been discovered. Animal remains found in the Belan valley. ये बेलन वैली बार बार आएगा क्योंकि बेलन वैली में पीलियोलिथिक भी था, मीजोलिथिक भी था, नियोलिथिक भी था। तो बेलन वैली कहाँ पे? मिर्ज़ापुर में, उत्तर प्रदेश में, north of Vindhya hills. North of Vindhya hills आपको देखने को मिलेगा बेलन वैली, मिर्ज़ापुर, उत्तर प्रदेश, ध्यान रखिएगा। So that goat, sheeps and cattle were domesticated around twenty five thousand B C. However, in the earliest Paleolithic phase, man lived on hunting and food gathering, जो कि मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है। ओल्ड STONE AGE और Paleolithic culture of India developed in the Pleistocene period. Pleistocene क्या होता है? प्लेस्टोसीन होता है आपका आइस एज। तो ये आइस एज के टाइम पे डेवलप हुआ था, अ, क्या? ओल्ड STONE AGE, ठीक है।
The Pleistocene period comes immediately before the geological period called Holocene. यानी होलोसीन से जो पहले का टाइम पीरियड है उसको हम प्लेस्टोसीन के नाम से जानते हैं। होलोसीन क्या है? ये वार्मर फेज है जिसमें कि आज हम लोग रह रहे हैं, जो फेज है वो होलोसीन में ही आता है, ठीक है। तो होलोसीन और recent period in which we live and which began about ten thousand years ago. We do not know, और यहाँ पे आ, ये जो मैंने चीज़ें लिख दी हैं इसके साथ ही मैं शेयर कर दूंगा ना, ठीक है, इसी के साथ ही पीडीएफ शेयर कर दूंगा, ठीक है। तो and which began about ten thousand years ago. We do not know when the Pleistocene period exactly began, but human remains associated with stone tools have been dated in East Africa as early as साढ़े तीन मिलियन। तो वही जो मैंने आपको बताया कि इंडियन सब कॉन्टिनेंट पे तो फाइव लाख बीसी के अराउंड हमें देखने को मिलते हैं ह्यूमंस के एविडेंस, बट यहाँ पे three point five million years पहले, ठीक है। In India, first human occupation as suggested by stone tools is not earlier than Middle Pleistocene, which perhaps began about five lakh uh, years ago. तो जो प्लेस्टोसीन में था पीलियोलिथिक इंडियन सब कॉन्टिनेंट सब कॉन्टिनेंट में, वो मिडिल प्लेस्टो प्लेस्टोसीन में था मेनली, ठीक है। और प्लेस्टोसीन के बाद आया आपका वार्मर फेज, जिसको कि हम होलोसीन के नाम से जानते हैं, ठीक। आगे बढ़ते हैं, फेजेस कौन कौन से थे आपके पीलियोलिथिक एज में? The old stone और the Paleolithic age in India is divided into three phases. तीन फेज में डिवाइड करते हैं, अर्ली और lower Paleolithic, middle Paleolithic and later Paleolithic. Middle और आपका अपर या फिर लेटर, ठीक है। तो लोअर, मिडिल और upper Paleolithic, clear. Lower Paleolithic tools have been found in the Belan valley in Mirzapur district of Uttar Pradesh. यहाँ पे बाकी चीज़ें भी लिखी हुई हैं, आपको ये पढ़ना है, ठीक है। The early stone age are found in the valley of कहाँ पे सोन इन पंजाब, वो जो सोहन वैली मैंने आपको बताया था पाकिस्तान में। The axes found in India are more or less similar to Western Asia. ये सारी चीज़ें आपको पढ़ लेनी है, लेकिन यहाँ पे जो मैंने हाईलाइट कर रखा है इस पर थोड़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखनी है, ठीक है। तो lower Paleolithic tools have been found in the Belan valley in the Mirzapur, जो भी देख चुके हैं मिर्ज़ापुर कहाँ पे, वही बेलन वैली आपका नॉर्थ ऑफ विंध्यन हिल्स, ठीक है। यहाँ पे आपको केव्स एंड रॉक शेल्टर्स भी देखने को मिलते हैं। मिडिल ओल्ड STONE AGE और मिडिल पिलो पीलोलिथिक एज और are all based upon the flakes. जो मिडिल ओल्ड STONE AGE है, मिडिल ओल्ड STONE AGE का मतलब है मिडिल पीलोलिथिक वाले की बात हो रही है। यहाँ पे फ्लेक टेक्नोलॉजी देखने को मिलती है। फ्लेक टेक्नोलॉजी क्या होती है? तो जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे फिगर नहीं बना हुआ है क्या, स्टोन्स के बने हुए हैं, ठीक है। अब यहाँ पे रॉ फॉर्मेट में अगर आप उसको स्टोन को यूज़ कर रहे हो बिना कुछ काटे छाटे, तो उसको एकदम रॉ फॉर्मेट में, इसको अगर मान लो चॉप कर दिया, नहीं साइड से थोड़ा सा कट कर दिया, इसको बोलते हैं फ्लेक, इसी को बोलते हैं फ्लेक, ठीक है। The middle old stone age in India are found in the Sohan valley. Again वही सोहन वैली आपकी पाकिस्तान वाली, ठीक है। The upper Paleolithic phase was less humid, it coincided with the last phase of the ice age. जो हमारा लोअर पिलोलिथिक था और जो मिडिल पिलोलिथिक था वो आपका जो मिडिल फेज ऑफ प्लेस्टोसीन था उसके साथ कोइंसाइड किया था, और जो अपर पिलोलिथिक था that coincided with the last phase of the ice age, that is Pleistocene.
Appearance of new flint industries and of men of the modern type. Flint industries क्या है? वो इंडस्ट्रीज जहाँ पे ये फ्लिंट क्या होते हैं, स्टोन होते हैं, जिनका, जिनमें क्या किया जाता है, जिनमें एज यानी फ्लेक्स निकाल के उनको यूज़ किया जाता है, तो वही है फ्लिंट है यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ मैन ऑफ मॉडर्न टाइप का मतलब है होमोसेपियंस की यहाँ पे बात हो रही है, ठीक है। किसकी बात हो रही है? होमोसेपियंस की। होमोसेपियंस कौन होते हैं? मैन ऑफ मॉडर्न टाइप, जो आज हम इंसान हैं मॉडर्न टाइप के, ठीक है, तो उनको हम होमोसेपियंस बोलते हैं। तो सबसे पहले कहाँ इमर्ज हुए थे, कहाँ पे देखने को मिले थे? अपर पेलियोलिथिक एज में। Caves and rock shelters for use by human beings in the Upper Paleolithic phase have been discovered at Bhimbetka. Caves यानी गुफाएं और रॉक शेल्टर जहाँ पे ह्यूमंस रहते थे, ठीक है, वो डिस्कवर हुई भीमबेटका में, और यहीं पे हमें रॉक कट केव पेंटिंग भी देखने को मिली है। That is 40 kilometre south of Bhopal. Question आ सकता है डायरेक्टली, ठीक है। तो भीमबेटका कहाँ पे है? भोपाल, मध्य प्रदेश में, and 40 kilometre to the south of Bhopal. Clear. It would thus appear that the Paleolithic sites are found in practically all parts of the country except the alluvial plains of the Indus and the Ganga. यानी कि ज़्यादातर सारी जगह देखने को मिली, but alluvial alluvial plains of Indus and Ganga में देखने को नहीं मिला। क्यों नहीं देखने को मिला? क्योंकि हमें तो ये लगना चाहिए कि भाई एलुवियल प्लेन तो फर्टाइल है, फर्टाइल है तो यार यहाँ पे तो ज़्यादा बस्ती होनी चाहिए। अरे भाई फर्टाइल तो हैं, लेकिन एग्रीकल्चर कर ही नहीं पाते ये लोग, तो फर्टिलिटी का क्या करेंगे? घुइयाँ लगाएंगे यहाँ पे। <laughs> खुद ही सोचो, अभी उनको मेटल के बारे में पता ही नहीं है, तो पेड़ कैसे काटेंगे, कैसे क्या कुछ करेंगे वो, तो इसीलिए वो वहाँ पे नहीं देखने को मिलते हैं। वो देखने को मिलते हैं आपको हिली पार्ट में, हिली एरियाज़ में। क्यों? क्योंकि हिल्स जहाँ पे होंगी वहीं पे तो स्टोन्स होंगे, वहीं पे तो पत्थर होंगे, और पत्थर वाली पूरे सब कुछ अभी चल रहा है, पत्थर ही से सारा काम चल रहा है। अब आते हैं लेट STONE AGE पे। The Upper Paleolithic Age came to end with the end of Ice Age around 8000 BC. Upper Paleolithic खत्म हो गया, अब लेट STONE AGE आएगा। लेट STONE AGE या फिर आप बोल सकते हैं मिडिल STONE AGE, ठीक है, जिसको कि हम किस नाम से जानते हैं, जिसको कि हम जानते हैं पीलियोलिथिक के बाद मीजोलिथिक, ठीक है, Mesolithic middle STONE AGE, clear. तो the Upper Paleolithic Age came to end with the end of the Ice Age around 8000 BC में आपका खत्म हो गया था रफली पीलियोलिथिक, और 8000 बीसी के समथिंग चालू होता है आपका क्या, मिडिल पीलियोलिथिक, ठीक है। और यहाँ से वार्म और ड्राई होने लगा था क्लाइमेट, ठीक है। Climatic changes brought about changes in flora and fauna. From 8000 BC began an intermediate stage in the Stone Age, uh, culture which is called as Mesolithic Age. तो अब यहाँ से मीजोलिथिक, वही जो लेट STONE AGE की बात हो रही है। In the case of India it started about 8000 BC and continued up to 4000 BC. तो इंडियन सब कॉन्टिनेंट में रफली 8000 बीसी में चालू होता है और 4000 बीसी तक चलता ही है। और यहाँ पे माइक्रोलिथ देखने को मिलता है। माइक्रोलिथ मतलब क्या होता है? माइक्रोलिथ का मतलब होता है छोटे-छोटे जो पत्थर होते हैं। माइक्रोलिथ का मतलब होता है जो स्मॉल स्टोन होते हैं, ठीक है, जो छोटे-छोटे पत्थर होते हैं उनकी बात हो रही है यहाँ पे।
The late stone age sites are found in good numbers in Chota Nagpur, central India and also in the south of river Krishna. तो यहाँ पे हमें छोटे छोटे स्टोन्स देखने को मिलते हैं, माइक्रोलिथ देखने को मिलते हैं। तो ध्यान रखिएगा थोड़ा सा लोकेशन कि कहाँ पे, छोटा नागपुर, छोटा नागपुर यही आपका, central India and south of river Krishna, that is कुछ यहाँ पे। तो ये लोकेशन है आपकी किसकी, माइक्रोलिथ्स की। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, हाँ ये तो नियोलिथिक टूल्स हैं, खैर नियोलिथिक पे भी आते हैं। तो it is interesting to note that on the northern spurs of Vindhyas, northern spurs of Vindhyas in the Belan valley all three phases of Paleolithic followed by Mesolithic and then by Neolithic have been found in sequence. यानी कि पीलियोलिथिक, पीलियोलिथिक को भी हमने तीन पार्ट में डिवाइड किया था, लोअर, मिडल और आपका अपर, वो तीनों एकदम सीक्वेंस में, उसके बाद मीजो, उसके बाद नियो, ये सब देखने को मिलता है in sequence in Belan valley in Uttar Pradesh, located in the northern spurs of the Vindhyas. अब आते हैं लास्ट STONE AGE, जिसको कि बोलते हैं न्यू STONE AGE या फिर नियोलिथिक बोलते हैं इसको हम लोग, ठीक है। नियोलिथिक, न्यू लिथिक का मतलब होता है stone. Although in the, in the world context the new stone, आगे बढ़ते हैं <laughs> ठीक है, तो ये ध्यान रखना, ये न्यू स्टोन है आपके, तो ये देख सकते हो छोटे भी हैं, माइक्रोलिथ टाइप भी हैं, बड़े भी हैं। अब ये इनमें खासियत ये है कि ये पॉलिश्ड होंगे, ठीक है। Age began much earlier in seven thousand B C. क्या लिखा हुआ है, although in the world context the new stone age began much earlier than seven thousand B C, यानी सात हज़ार बी सी से बहुत पहले ही शुरू हो गया था जो न्यू STONE AGE है across the world. But Neolithic settlement in Indian subcontinent are not older than छः हज़ार बी सी। यानी इंडिया में आप याद करो, मैं फिर से आपको बताता हूँ क्या हो रहा है भैया। यहाँ देखो, पाँच लाख बी सी से शुरू हुआ था पीलियोलिथिक, चला कब तक चला, लगभग आप मान सकते हो कि दस हज़ार बी सी तक, और लगभग आठ हज़ार बी सी या फिर नौ हज़ार भी इसको कंसिडर कर सकते हो, ठीक है, नौ हज़ार भी कंसिडर कर सकते हो। और आठ हज़ार बी सी से लेके चार हज़ार बी सी तक चला क्या, मीजोलिथिक। और रफली आप ये मान सकते हो कि जो छः हज़ार, मतलब इससे पुराना तो हमें नियोलिथिक साइट मिला ही नहीं, तो आप पाँच हज़ार भी कंसिडर कर सकते हो कि पाँच हज़ार से लेकर हज़ार बीसी तक आपको देखने को मिला नियोलिथिक। सबसे पुराना अगर इंडियन सब कॉन्टिनेंट में देख लें तो थोड़ा सा ये मिलता है कि एक मेहरगढ़ करके साइट मिली जिसका जिक्र आगे होगा, उसको सात हज़ार बीसी में हम कंसिडर कर सकते हैं। वो सबसे पुरानी मेहरगढ़ पाकिस्तान में पड़ती है, ठीक है, मेहरगढ़ पाकिस्तान, ठीक। तो ये चीज़ ध्यान रखनी है। लेकिन यूजुअली छः हज़ार बीसी से पुराने नहीं मिली। Some settlement found in southern India and eastern India are also are are as late as thousand BC. तो ये मैंने आपको बताया पाँच हज़ार बीसी से आप हज़ार BC Neolithic in India consider कर सकते हो। बाकी अक्रॉस the world तो अगर हम देखें तो आठ हज़ार, नौ हज़ार बीसी का भी हमें नियोलिथिक साइट देखने को मिली। The people of this age use tools and implements of polished stone. देखो पीलियोलिथिक वाले क्या कर रहे थे, बड़े बड़े स्टोन यूज़ कर रहे थे। लोअर वाले तो एकदम रॉ फॉर्मेट में, बीच वाले आए थे मिडिल पीलियोलिथिक, उन्होंने क्या डेवलप कर लिया था, उन्होंने फ्लेक्स डेवलप कर लिए थे। फिर धीरे धीरे फ्लेक्स की या फिर फ्लिंट इंडस्ट्री डेवलप कर ली। फिर अब ये आ गए मीजोलिथिक में, मीजोलिथिक में माइक्रोलिथ, छोटे छोटे पत्थर देखने को मिलने लगे। अब नियोलिथिक में पॉलिश्ड स्टोन देखने को मिलेंगे, एकदम पॉलिश्ड है उसमें स्टोन्स में, ठीक है। They particularly use stone axes, stone axes का भी यूज़ करते थे, ठीक है। They particularly use stone axes which have been found in large numbers throughout the greater part of the country. This cutting tool was put to various uses by the people and in an ancient legend Parshuram को भी दिखाया गया है उस एक्स का यूज़ करते हुए, है ना, वो जो उसको क्या बोलते हैं, आ, क्या बोलते हैं उसको, कुल्हाड़ी, ठीक है। Based on the types of axes used by Neolithic settlers we notice three important areas. किस तरह की एक्स यूज़ कर रहे थे। अभी हमने पीलियो, मीजो, नियो किस बेसिस पे डिवाइड किया था, ऑन the basis of किस तरह के स्टोन टूल्स यूज़ कर रहे थे। अब इन नियोलिथिक को हम डिवाइड कर रहे हैं कि किस तरह के, किस टाइप के एक्सेस यूज़ कर रहे हैं, कुल्हाड़ी यूज़ कर रहे हैं। तो पहला एरिया है north in the valley of Kashmir, north in the valley of Kashmir, northern part में। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट, एकदम फोकस बना के रखना, कैमरा मैन ज़रा जल्दी <laughs> थोड़ा फोकस करो, तो यहाँ पे देखना थोड़ा अपना फोकस करके। तो बु-, बुर्जा होम, ये एक साइट देखने को मिलती है कश्मीर में, बुर्जा होम। बुर्जा होम का मतलब होता है प्लेस ऑफ बर्च। बर्च यहाँ पे आपको पेड़ देखने को मिलते हैं, ठीक है, प्लेस ऑफ बर्च, ये बर्च ट्री देखने को मिलते हैं यहाँ पे, तो उसके नाम पे। At a distance of, of about 20 kilometres from the Srinagar. The Neolithic people lived there on a plateau in pits. Pit का मतलब होता है गड्ढों में रहते थे, गड्ढों में रहते थे। और कहाँ पे, लेक के किनारे रहते थे। लिखा नहीं है यहाँ पे, चलो पता नहीं लिखा है नहीं लिखा है, लेकिन यहाँ पे मैं लिख देता हूँ अलग से कि लेक साइड में रहते थे। लेक साइड, लेक साइड में क्यों रहते थे? क्योंकि अच्छा सोर्स मिल जाता था भाई, फिश वगैरह मिल गई या फिर कुछ और सी, अ, जो सॉरी जो कुछ वाटर के वाटर बॉडीज़ मिल गई, तो वो उससे उनका गुजारा चल जाता था। इस वजह से लेक साइड में रहते थे और पिट्स में रहते थे, ठीक है। वॉल्स अभी बिल्ड करना नहीं आया था, गड्ढा खोद खोद के रह लेते थे। And probably had a hunting and fishing economy, ठीक है। They did not seem to have been acquainted with agriculture. देखो एग्रीकल्चर आ चुका था नियोलिथिक में, लेकिन या, ये लोग नहीं जानते थे, थे तो नियोलिथिक के ही पॉलिश्ड स्टोन यूज़ कर रहे थे, लेकिन इनको एग्रीकल्चर के बारे में ना पता था। तो ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि भाई ठीक है एग्रीकल्चर आ तो चु-, चुका था, but had, had a hunting and fishing economy, ठीक है। They did not seem to have been acquainted with agriculture, जैसे मैंने बताया, ठीक है, इसको भी हाईलाइट में ही रखो, ठीक है। They did not seem to have with agriculture और डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स। अच्छा, डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स अगर पूछे तो हमें एकदम एविडेंस मिलते हैं नियोलिथिक या फिर लेट मीजोलिथिक में। बागोर जगह पड़ती है कहाँ पे, राजस्थान में, वहाँ से। और डॉग सबसे ये माना जाता है कि was the earliest animal domesticated, ठीक है।
और यहाँ पे बुर्जा होम में हमें मिलते हैं tools and weapons made of bone, हड्डियों के बने हुए। और एकमात्र और साइट जहाँ से ये हमें देखने को मिलता है वो चिरांद है। तो मात्र दो नियोलिथिक साइट है जहाँ पे टूल्स देखने को मिलते हैं, हथियार टाइप आप बोल सकते हो मिलते हैं, जो कि हड्डियों के बने हुए हैं। एक तो बुर्जा होम कश्मीर और एक चिरांद जो कि 40 kilometre west of Patna located है, on the northern side of the Ganga. These bone implements have been found in the late Neolithic settle. वो सारी चीज़ आप पढ़ लेंगे। The people of Burzahom used coarse grey pottery. Pottery भी बड़ा पूछता है, तो इसको भी अच्छे से याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है कि ग्रे पॉटरी का यूज़ करते थे। पॉटरी का मतलब क्या होता है? पॉटरी का मतलब इस तरह से पॉट्स होते हैं, आप देखोगे यहाँ पे नहीं बनाए क्या? चलो ये पिट ड्वेलिंग आप देख पा रहे हो, गड्ढा टाइप हो रहा है, लेक साइड आपको देखने को मिलेगा। एंड ये बोन टूल्स आप देख पा रहे हैं, ठीक है, बोन टूल्स हैं ये बुर्जा होम के। अच्छा, यहाँ पे पॉटरी का जो है इस तरह का वो यूज़ करते थे, पॉटरी बनाते थे, because जैसे अब एग्रीकल्चर लोग प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर दिए धीरे धीरे, तो एग्रीकल्चर को, एग्रीकल्चर में जो भी सरप्लस होता है उसको स्टोर करने के लिए या फिर सज्जा सजावट के लिए, जैसे आज भी हम पॉटरी का यूज़ करते हैं सज्जा सजावट के लिए, ठीक है। Domestic dogs were buried with their master, मतलब डॉग्स का डोमेस्टिकेशन तो कहीं ना कहीं हो ही रहा था, चालू ही हो गया था, ठीक है। तो डोमेस्टिक डॉग्स को जो है यहाँ पे बरी किया गया था बुर्जा होम में। ध्यान रखिएगा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि कहाँ पे हमें डॉग्स को के अभी कैसे पता चला, ऐसे पता चला कि स्केलेटन ह्यूमन का है, बगल में स्केलेटन डॉग का है, ठीक है। अब ऐसे कोई हमें, ठीक है, उसको डीप में नहीं जाना, डीप इन द सेंस कि भाई अब ये भी हो सकता है कि भाई मान लो कि आ, कुत्ता मर गया <laughs> तो क्या इंसान को मार के गाड़ा जाता था, या फिर इंसान मर गया तो कुत्ते को जबरन मार के गाड़ा जाता था। तो ऐसा माना जाता था जबरन नहीं मारा जाता था, ऐसे ही मतलब जब वो उसकी डेथ होती होगी डॉग की तो उसको उसके बगल में ही गाड़ दिया जाता होगा। ये खैर क्वेश्चंस तो नहीं पूछे गए ऐसे। The earliest date for Burzahom is about twenty four hundred B C, ये थोड़ा सा दिमाग में रखिएगा, ठीक है। Earliest date for Burzahom about चौबीस सौ बी सी है, ठीक है। चलो अब ये मैप है जहाँ पे नियोलिथिक साइट आपको दिखाई गई है, तो बुर्जा होम डिस्कस कर लिया, अभी गुफकराल भी डिस्कस करेंगे, यहीं पे आपको देखने को मिलेगा गुफकराल, ठीक है, गुफकराल। ये आपका है चलिंगाई, ये है सराई खोला, ठीक है, और खिले गुल मोहम्मद, <laughs> ठीक है, ये मेहरगढ़ है जिसकी बात कर रहा था, सेवन थाउजेंड बी सी ये डेट किया गया है, जहाँ पे अर्लीस्ट एविडेंस ऑफ हमें क्या मिलते हैं, फूड ग्रेन्स मिलते हैं यहाँ पे हमें अर्लीस्ट एविडेंस ऑफ ग्रेन्स के एविडेंस अर्लीस्ट एविडेंस मिलते हैं, ठीक है। बाकी तो यहाँ पे अगर हम देखें हम्म, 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 चिरांद पटना वाली, ठीक है, और यहाँ पे तुम्हें देखने को मिलेगा नॉर्थ ईस्टर्न में भी आओगे ना तो दाउजली हेडिंग ये असम में है, ठीक है, दाउजली हेडिंग कहाँ पे है, असम में है। ये है सरू तारू, सॉरी ये है आपका आ, सारू तारू और ये है मरक डोला, मरक डोला और सारू तारू ये दोनों ही असम में है, ठीक है।
ये दोनों ही असम में, एक किलोमीटर की डिस्टेंस है इन दोनों के बीच में। तो ये आपको देख, ध्यान से देखना, यहाँ पे नॉर्थ ईस्ट में देखने को मिला, ठीक है। और ये ये भी देख लेना, बारूदीही, कुचई, ठीक है। और यहाँ पे आप आएंगे तो यहाँ पे भी हम पढ़ेंगे, ठीक है, एक एक करके। उत्तनूर हो गया आपका, ये आंध्र प्रदेश में पड़ता है, अभी आते हैं पढ़ते हैं और फिर से इसको लोकेट करेंगे यहाँ पे, ठीक है। जो अभी पढ़ चुके हैं उनको लोकेट कर चुके हैं, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। Neolithic sites in Allahabad district are noted for the cultivation of rice. तो राइस के यहाँ पे एविडेंस मिलते हैं। और एक जगह है यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, यहाँ पे तो इसमें लिखा नहीं है, लहुरा देवा, ठीक है, लहुरा देवा, जहाँ पे अर्लीस्ट एविडेंस ऑफ राइस देखने को मिलते हैं, चावल के, ठीक है। मेहरगढ़ में तो अर्लीस्ट एविडेंस बाकी हमें ग्रेन्स के देखने को मिलते हैं, लेकिन चावल के इन द लाहुरा देवा इलाहाबाद, जो कि यूपी में पड़ता है आपका। अब यहाँ पे देखिए, some of the important Neolithic sites और those with Neolithic layers that have been excavated include Maski, Brahmagiri, Hallur, Kodekal, Sanganakallu, Narsipur and तकटको Takkalakota in Karnataka. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सारी साइट्स यहाँ पे, ठीक है। तक्कलकोटा, उतनूर तो खैर आंध्र प्रदेश में है, या मस्की देख सकते हैं, संगनाकल्लू देख सकते हैं, कोडेकाल देख सकते हैं, ये सब कहाँ पे, हल्लूर देख सकते हैं, ये सब आपको कर्नाटका में देखने को मिलेंगी। पय्यमपल्ली तमिलनाडु में और पल, पिकलीहल और उतनूर कहाँ पे है, आंध्र प्रदेश में। Neolithic settlers in Piklihal were cattle herders, cattle herding करते थे। Later Neolithic settlers were agriculturist. जो लेटर नियोलिथिक आपके सेटलर्स थे वो एग्रीकल्चरिस्ट, यानी कि एग्रीकल्चर सबसे पहले नियोलिथिक में देखने को मिलता है। नियोलिथिक जो हमारा एज है, है ना, new stone age. Live lived in circular और रेक्टेंगुलर हाउसेज, ये सर्कुलर या फिर रेक्टेंगुलर हाउसेज में रहते थे। मेड ऑफ मड और रीड, यानी कि अभी ये बेक्ड बेक्ड ब्रिक का यूज़ नहीं करते थे, ठीक है। People living in circular houses own property in common. अब जो सर्कुलर हाउसेज में इस तरह से रह रहे तो वो उसकी कुछ प्रॉपर्टी कॉमन ये शेयर करते थे। सेटल्ड लाइफ जीते थे, रागी वगैरह प्रोड्यूस करते थे, हॉर्स ग्राम प्रोड्यूस करते थे, ठीक है। बाकी ख़त्म हो गया, ख़त्म। अब यहाँ पे आप इन क्वेश्चंस को थोड़ा सा आंसर करने की कोशिश करिए। How old is man in India? Five lakh B C. How old he live in old stone age? How did he live in old stone age? तो कैसे रहता था? हंटिंग एंड गैदरिंग करके ही रहता था। Trace the various phases in the Paleolithic, तो डिफरेंट फेज को आपको ट्रेस करना है जो हमने पढ़ा था, लोअर, मिडिल और upper. Use of flake, flint industry, flake technology, flint industry, वो आपको ट्रेस करना है। What is meant by Neolith? Neolith का मतलब होता है न्यू STONE AGE, ठीक है। Give an account of the material life on the Neolithic people, तो मटीरियल लाइफ उनकी किस तरह से हुआ करती थी, तो वो सारी चीज़ आप कोट कर सकते हैं कि भाई लेक साइड पिट में रहते थे, एग्रीकल्चर प्रैक्टिस करते थे, पॉटरी, यहाँ पे पॉटरी किस तरह की देखने को मिली तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। कोर्स ग्रे पॉटरी हमने देखी थी, ठीक है, कोर्स ग्रे पॉटरी देखी हमने, एग्रीकल्चर देखा, राइस के एविडेंस देखे, बाकी बोन टूल्स हमने देखे चिरांद और बुर्जा होम में। गुफ कराल भी ध्यान रखना, वो आपकी कश्मीर में ही है। गुफ कराल का मतलब होता है केव ऑफ पॉटर, वहाँ पे लिखा नहीं हुआ है बट यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, गुफ कराल का मतलब होता है केव ऑफ पॉटर्स, ठीक है, पॉटर्स जो घड़े बनाते हैं, ठीक है, उनकी केव।
Clear. How did Neolithic culture differ from the Paleolithic? तो नियोलिथिक वाले क्या थे, ये एग्रीकल्चर प्रैक्टिस करने लगे थे, बट ये बहुत ही, अ, अभी तक स्टोन का ही यूज़ कर रहे थे और, अ, एग्रीकल्चर नहीं कर पा रहे थे, ठीक है। हंटर्स एंड गैदरर्स थे और पॉलिश्ड स्टोन इनके यूज़ करते थे, ये पॉलिश नहीं रॉ फॉर्मेट में स्टोन यूज़ करते थे। तो ये सारे डिफरेंसेस कोट कर सकते हैं। ये आपका पूरा माइंड मैप है जो मैंने अभी परमार एसएससी का, अ, जो चैनल है वहाँ पे आपको में से कुछ लोगों को पता होगा कि वहाँ पे माइंड मैप सीरीज़ चल रही है, वहाँ पे एफ आर बी हम लोग कर रहे हैं फ्री रिविजन बैच, तो उसी का ये माइंड मैप है। अब ऐसा तो है नहीं कि आपके लिए हम अलग से <laughs> नहीं होगा तो हम यहाँ पे PARMAR OFFICER लगा देंगे, ठीक है, लेकिन वो चीज़ें तो बदलती नहीं, चीज़ें तो सेम ही है, तो आपके रिवीजन के लिए एकदम मस्त है ये, ठीक है। तो आप रिवाइज़ यहाँ से कर सकते हैं, ये आपको अटैच्ड मिल जाएगा। बढ़ते हैं अगले चैप्टर की ओर, and that is stone copper phase. Copper phase, now the first metal discovered by humans और used by humans was copper. तांबा सबसे पहले यूज़ हुआ था और इसीलिए इसको हम Chalcolithic बोलते हैं, ताम्र पाषाण युग के नाम से जानते हैं। हमने अभी देखा पूरा पाषाण, हमने मध्य पाषाण, then हमने नव पाषाण युग देखा। अब हम आ रहे हैं ताम्र पाषाण यानी कि Chalcolithic Age में। अब ये जो पहला पन्ना है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे आप रंग बिरंगा देख पा रहे होंगे क्योंकि, अ, यहाँ पे साइट्स लिखी हुई हैं जहाँ जहाँ देखने को मिला। अब जब हम ज्योग्राफी पढ़ेंगे तो कॉपर पे पढ़ेंगे कि कॉपर की इंपॉर्टेंट माइंस, अगर आपने पढ़ा होगा तो आपने ऑब्जर्व किया होगा खेतरी माइंस है राजस्थान में, ठीक है, मलजखंड है मध्य प्रदेश में, मलजखंड है कहाँ पे, मध्य प्रदेश में। तो यहीं आसपास ही तुमको देखने को मिलेगा Chalcolithic सेटलमेंट्स, क्योंकि भाई कॉपर होना ही चाहिए तभी तो Chalcolithic बोलेंगे, और कॉपर जहाँ पे मिलता है, अब ज-, ऐस-, अब जहाँ पे आज मिलता है वह-, वहीं पे आज से अगर हम बात करें सात हज़ार साल पहले ही मिलता होगा, हम्म, या फिर, अ, मान लेते हैं कि पाँच हज़ार, चार हज़ार, दस हज़ार साल पहले ही मिलता होगा, क्योंकि ज्योग्राफी तो इतना जल्दी चेंज नहीं होती। ज्योग्राफी जब हम पढ़ेंगे तो देखेंगे ज्योग्राफी में हज़ार साल is like a blink of an eye, हज़ार साल is like a blink of eye. तो ऐसा कुछ नहीं है कि आज यहाँ मिलता है तो कल हो सकता है कहीं और कॉपर मिलता होगा, ठीक है, ऐसा नहीं। Such a culture is called as Chalcolithic. अब कौन कौन से इंपॉर्टेंट साइट्स एंड लोकेशंस है उसको ध्यान से देखिए। साउथ ईस्टर्न राजस्थान, ठीक है, मैप पे भी आपको दिखाएँगे, the western, और एक क्वेश्चन भी ले रखा है जो इस बार के CDS exam में पूछा है इसी पर्टिकुलर टॉपिक से, तो इसको ध्यान से देखिएगा, Chalcolithic से ही पूछा है क्वेश्चन। तो साउथ ईस्टर्न राजस्थान है आपका, ठीक है, south eastern Rajasthan, western Madhya Pradesh and western part of Maharashtra, and कुछ आपको ईस्टर्न इंडिया में देखने को मिलेगा, बंगाल वगैरह में, बट, बट बहुत ज़्यादा नहीं, मेन आपका यहाँ पे है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे छोटा नागपुर प्लेट्यू, इस वजह से थोड़ा सा कॉपर के यहाँ पे भी आपको रेमिनेंसेस देखने को मिल जाएंगे, बट मेन जो Chalcolithic यहाँ पे डेवलप हुआ वो यहाँ पे डेवलप हुआ। साउथ ईस्टर्न राजस्थान की बात करेंगे तो यहाँ पे अहर साइट और गिलुंद साइट, तो इसको अहर बानस कल्चर के नाम से जान, ज-, आ, बोल देते हैं, because ये बानस जो वैली है ये आपको रिवर वैली के पास में देखने को मिलेंगे, ठीक है।
तो अहर बानस, अहर बानस कल्चर इसको बोलते हैं, बिकॉज बानस वैली के किनारे डेवलप हुआ। बानस आपको पता है रिवर का नाम है, ठीक है, ये हम लोग ज्योग्राफी में पढ़ेंगे। In the western Madhya Pradesh Malwa, Kayatha और ईरान, ये तीन साइट्स मिलती है, मालवा, कयाथा, ईरान। तो इसको कयाथा कल्चर या फिर ईरान कल्चर भी बोलते हैं। महाराष्ट्र में कहाँ पे देखने को मिलता है? महाराष्ट्र में जॉर्वे, नेवासा, दैमाबाद। जॉर्वे सबसे पहला साइट डिस्कवर हुआ था, इसलिए इसको जॉर्वे कल्चर भी बोल देते हैं। जैसे हम इंडस वैली सिविलाइजेशन को, जो हमारा कल का टॉपिक होगा, हम हड़प्पन सिविलाइजेशन भी बोल देते हैं, बिकॉज हड़प्पा पहली साइट डिस्कवर हुई थी। उसी तरह से जॉर्वे कल्चर इसको बोल देते हैं, बिकॉज पहली साइट डिस्कवर हुई थी। दैमाबाद जो अहमदनगर डिस्ट्रिक्ट में है, वो सबसे बड़ी साइट मिली, largest site. Chandoli, Songaon, Inamgaon in Pune district and Nashik have been excavated. तो ये ध्यान रखना है कहाँ कहाँ पे, इनाम, सोनगांव और इनामगांव पुणे डिस्ट्रिक्ट में, और नासिक ये भी आपको मिला, ठीक है, ये एक Chalcolithic साइट है। All these Maharashtra site were located in the semi arid areas, mostly on brown black soil, which ये सब आप देख सकते हैं, ठीक है। And in addition to these we have Navda Toli situated on Narmada. Navda Toli भी देखने को मिला नर्मदा में। तो डायरेक्टली मैचिंग में क्वेश्चन पूछ सकता है, जैसे उसने अहर दे दिया, ठीक है, तो बानस वाली से आपको मैच करवाना होगा, नवडा टोली को आपको नर्मदा से मैच करवाना होगा, ठीक है। और अभी हम देखेंगे जो जॉर्वे कल्चर, ये पूरा ये सब डेवलप हुआ आपका प्रवरा नदी जो है, प्रवरा, ठीक है, जो गोदावरी की ट्रिब्यूटरी है उसके अराउंड। चिरांद गंगा के किनारे भी है, ये भी Chalcolithic साइट है। पांडु राजर दीबी, पांडु राजर दीबी जो कि बुर्दवान डिस्ट्रिक्ट वेस्ट बंगाल में, और महिषडाल, महिषडाल ये मिदनापुर डिस्ट्रिक्ट इन वेस्ट बंगाल में देखने को मिला। तो जो मैंने आपको बताया कि मेन तो डेवलप यहाँ पे किया, बट कुछ कुछ साइट यहाँ भी देखने को मिली। तो एक तो चिरांद हो गया पटना में, और एक ये जो है आपका पांडु राजर धीबी बुर्दवान में, और महिषडाल ये आपको वेस्ट बंगाल में देखने को मिलेंगे। एट अहर स्टोन एक्सेस और ब्लेड्स आर कंप्लीटली एब्सेंट। कहाँ पे? एट अहर, जो आपका जगह है अभी मैंने आपको बताया था, अहर कहाँ पे? राजस्थान में। ये कहाँ पे था? तो हमने देखा था ये बानस रिवर वैली के पास में था, ठीक है, अहर और जो गिलुंद है बानस रिवर के पास में। तो यहाँ पे स्टोन एक्सेस और ब्लेड्स बिल्कुल ही एब्सेंट थे। तो ये थोड़ा सा फैक्ट इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है बिकॉज ये एक्सट्रीम टाइप का स्टेटमेंट है, बट ये सही होगा अगर पूछ लिया तो, ठीक है। In many places the stone blade industry flourish through the stone axes. तो स्टोन एक्सेस फ्लरिश कर रहे थे अभी भी, ठीक है, एकदम रैपिड शिफ्ट तो नहीं होगा नियोलिथिक से कि भाई Chalcolithic में बिल्कुल, ठीक है, रैपिड शिफ्ट, तो ग्रेजुअल शिफ्ट होगा। तो इस स्टोन टूल्स का यूज़ कर रहे थे, ऐसा नहीं कि भाई ये स्टोन टूल्स का यूज़ नहीं कर रहे थे, तभी उसको, उसको हम स्टोन कॉपर फेज बोल रहे हैं। स्टोन भी यूज़ कर रहे थे, कॉपर भी यूज़ कर रहे थे, ठीक है, बिकॉज कॉपर सारे काम तो कर नहीं देगा, कॉपर मैलिएबल टाइप होता है इतना भी, क्योंकि अभी इन लोगों को मिक्सिंग ऑफ मेटल यानी एलॉय बनाने की टेक्निक अभी नहीं पता थी, जो पता होगी किसको, हड़प्पन वालों को, तभी तो वो कॉपर को टिन से मिक्स करेंगे और बना देंगे क्या, ब्रॉन्ज यानी कि कांसा बना देंगे, और वो ड्यूरेबल थोड़ा सा होता है, हार्ड होता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो ये पूरा आप उतना ये देखने की ज़रूरत नहीं है, बस थोड़ा सा ये जॉर्वे, दैमाबाद, भीमा, ये कोरेगांव थोड़ा सा मैच करवा लीजिएगा, बाकी तो ये ऊपर वाला भी आपको देखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है।
बिकॉज हमने अभी हमने हड़प्पन कल्चर नहीं पढ़ा है, ठीक है। But in Gilund we found a stone blade industry. तो आहर बानस में नहीं देखने को मिलता, जो राजस्थान में, जो गिलुंद जो राजस्थान में ही है वहाँ स्टोन ब्लेड इंडस्ट्री देखने को मिलती है। पॉटरी की अगर बात करें, ब्लैक एंड रेड है, ब्लैक एंड रेड ऑकरे भी देखने को मिलेगी, अभी देखेंगे ऑकरे भी है। वहाँ पे कैसी थी? कोर्स ग्रे कलर्ड पॉटरी थी, कहाँ पे? नियोलिथिक वगैरह में, ठीक है। यहाँ पे ब्लैक एंड रेड है। Domesticated animals and cultivated food grains, remains of the camel also been found, लेकिन यहाँ पे हॉर्सेज वगैरह के बारे में कुछ इन लोगों को नहीं पता था क्योंकि हमें ज़्यादा यहाँ पे नहीं मिले हैं उसके एविडेंस। दे ऑल्सो कल्टिवेटेड बाजरा को कल्टिवेट करते थे। Navda Toli situated on the banks of the Narmada in Maharashtra, ठीक है। तो नवडा टोली अभी जो देखा था महाराष्ट्र में नर्मदा नदी, तो मैचिंग में पूछ सकता है आपसे, नवडा टोली, एन से नवडा टोली और एन से नर्मदा, ठीक है। कॉटन तो यार प्रोड्यूस करेंगे ही, क्यों? क्योंकि उस वाले रीजन में ब्लैक सॉइल वाले रीजन में रहे तो कॉटन तो ऑब्वियस ही बात है प्रोड्यूस करेंगे ही, ब्लैक कॉटन सॉइल में रह रहे हैं, ठीक है। And ragi, bajra and several millets वगैरह भी प्रोड्यूस कर रहे थे बिकॉज ड्राई रीजन्स ही हैं। अगर हम देखें, चाहे महाराष्ट्र वाला रीजन हो गया या फिर राजस्थान वाला, ड्राई रीजन्स है <clears throat> जो आपका भी हम पढ़ेंगे ज्योग्राफी में, लीवर्ड साइड में आते ही है, leeward side of Western Ghats में। और आपको पता है राजस्थान में तो वो अरावली पूरा हम ओरिएंटेशन देखेंगे कि वो उतनी बा-, बारिश नहीं होती है, तो इसी वजह से ये लोग मिलेट्स वगैरह भी उगाते थे। मिलेट्स आपका, आपको पता है कम बारिश में भी हो जाते हैं, है ना। Their houses were made of mud bricks, तो मड ब्रिक्स के इनके हाउसेज बने होते थे। आगे बढ़ते हैं। Jorwe a village situated in the Pravara river, ये ध्यान रखना जॉर्वे किस नदी के, आ, के किनारे सिचुएटेड था? आ, प्रवरा रिवर के किनारे। एंड प्रवरा किसकी ट्रिब्यूटरी है? गोदावरी की, ठीक है। तो a good number of site possess the traits of the Jorwe culture. Every Jorwe village has a nucleated settlement, ठीक है, न्यूक्लियस में सेंटर में और उसके अराउंड हाउसेज डेवलप हुए थे। More than 35 houses of different sizes, circular और रेक्टेंगल इन शेप यहाँ पे देखने को मिले। To this culture belong a large number of very small size stone tools which are called as microlith, ठीक है। तो माइक्रोलिथ भी यहाँ पे देखने को मिले। People knew that, uh, knew the art of spinning and weaving, because अब कॉटन मिल रहा है तो स्पिनिंग एंड वेविंग तो सीखना ही पड़ेगा, है ना। <laughs> अगर कपड़े बनाने हैं तो यानी कि they were, uh, well acquainted with the manufacture of cloth, है ना। आप इसको कॉटन सेलेक्ट कर सकते हो, अभी कॉटन है तो कपड़ा बनाएँगे, कपड़ा बनाएँगे तो फिर स्पिनिंग एंड वेविंग ये तो आना ही होगा, ठीक है। In Maharashtra people buried their dead in urns. Urns क्या होता है? जिसको हम अस्थियाँ बोलते हैं। नॉर्थ साउथ पोजीशन में ये बरी करते थे, लेकिन साउथ इंडिया में जाएँगे तो वहाँ ईस्ट वेस्ट पोजीशन में ऐसे बरी करते थे। Pots and some copper uh, objects were deposited in the graves, obviously for the use of the dead in the next world. यानी कि जो जहाँ पे बरी करते थे इन लोगों को, वहाँ पे हमें ऐसे पॉट्स देखने को मिले और उसमें कॉपर के ऑब्जेक्ट्स और कुछ, अ, ऑर्नामेंट्स देखने को मिले। तो ये ऑर्नामेंट्स रख दिए जाते होंगे कि भाई ये उसके अगले जन्म में काम आएँगे, जिसका ये मान लो ग्रेव है, जिसकी डेथ हो गई तो उसके अगले जन्म में ये काम आएँगे। टेराकोटा फिगर भी मिलता है विमेन का, ये टेराकोटा हम अभी देखेंगे हड़प्पन सिविलाइजेशन, बट यहाँ पे भी टेराकोटा फिगर ऑफ विमेन देखने को मिलता है, ध्यान रखिएगा, ऐसा नहीं कि सिर्फ हड़प्पा में ही। This phase of culture was not older than 1800 B C and it seems to have continued in some areas till 1000 B C. यानी 18, ये टाइम पीरियड की बात हो रही है। अब आप खुद ही सोचिए अगेन कि हमारा नियोलिथिक साइट, अ, नियोलिथिक एज कब से कब तक था, तो 6000 बी सी या फिर 5000 बी सी से लेकर 1000 बी सी मैंने आपको बताया था।
इसी बीच ही वही आप समझ सकते हो कि कुछ सर्टेन पार्ट्स में आपका चालकोलिथिक डेवलप हो गया था 1800 बीसी से लेकर 1000 बीसी तक, एंड इन अदर एरियाज तो ये 800 बीसी तक भी गया था और इवन लेटर, ठीक है। The old tools continue till they were replaced by iron tools, तो आयरन टूल रिप्लेस होंगे बाद में जाके, ठीक है। But in many of these, many of the country the black and red pottery continued. Black and red pottery का मतलब जब मतलब होता है that means कि COPPER AGE की बात हो रही है, चैल्कोलिथिक की कहाँ पे, अरे यहीं पे, ये जो आपका मैंने आपको बताया जो आहर बानस हो गया आपका, आहर बानस और गिलुंद हो गया राजस्थान में, कयाथा ईरान और मालवा हो गया मध्य प्रदेश में, जॉर्वे दैमाबाद ये सब कहाँ पे हो गया आपके महाराष्ट्र में। इंपॉर्टेंस ऑफ द चैल्कोलिथिक, तो दैमाबाद ध्यान रखना, जॉर्वे सबसे पहले डिस्कवर हुआ था और दैमाबाद सबसे लार्जेस्ट साइट थी, ठीक है, महाराष्ट्र में जॉर्वे कल्चर की। Importance of chalcolithic phase, they were the first to use the painted pottery, painted pottery वाले यूज़ करने वाले सबसे पहले बने ये, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। The settlement at Kayatha and Eran in Madhya Pradesh and at Inamgaon in western Maharashtra were fortified. किलाबंदी कर रखी थी इन्होंने, ये ध्यान रखना कि कहाँ पे किलाबंदी हो रखी थी, तो यहाँ पे कयाथा ईरान मध्य प्रदेश और इनामगांव इन महाराष्ट्र में, ठीक है। Burial places were different in Maharashtra, the dead body were placed in the north south position, Maharashtra और बाकी हमने देखा, लेकिन साउथ इंडिया में in the east west position ये इस तरह से बरी किया गया था, ठीक है। और एक्सटेंडेड बरियल, एक्सटेंडेड बरियल क्या होता है, जहाँ पे बहुत ही डीप बरी किया जाता है किसी को और उसके हैंड्स को इस तरह से चेस्ट में रखा जाता है, ठीक है, आंखें वगैरह बंद होती हैं, उसको एक्सटेंडेड बरियल बोलते हैं। लिमिटेशंस क्या थी, the stone copper culture had an essentially rural background, तो ये लोग रूरल बैकग्राउंड के थे, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। अर्बन सिविलाइजेशन तो अभी सिविलाइजेशन आया ही नहीं है, सिविलाइजेशन तो तब आएगा ना जब आपका मेटल डिस्कवर होगा, ठीक है। तो in spite of a food producing economy, rare rate of infant mortality was very high, क्योंकि burial of large number of children देखने को मिलता है वेस्टर्न महाराष्ट्र, बहुत सारे बच्चे एक साथ बरियल, मतलब कि इन्फेंट मोर्टेलिटी प्रेवलेंट होगी। अब इसके रीज़न कुछ भी हो सकते हैं कि भाई फूड प्रोड्यूसिंग थे तो उसके बावजूद भी क्या रीज़न हो सकते हैं कि भाई, अ, बहुत ज़्यादा कोई बीमारी लग जाती होगी, है ना, या मेडिकल नॉलेज की कमी होगी, ठीक है। तो यहाँ पे आते हैं अभी, the people of the stone copper age did not know about the art of writing, इनको आर्ट ऑफ राइटिंग के बारे में नहीं पता था, तभी इनको हम क्या बोलते हैं, तभी इनको बोलते हैं pre historic period. Pre historic period होता है आपका जहाँ पे लिख, जहाँ पे हमें, जहाँ से कोई हमें लिटरेरी एविडेंस नहीं मिलते हैं, ठीक है, जहाँ से हमें कोई लिटरेरी एविडेंसेस नहीं मिलते हैं। तो इसमें आपका STONE AGE भी आता है, इसमें आज आपका chalcolithic that is COPPER AGE भी आता है, क्योंकि यहाँ पे जो कोई लिख के गया ही नहीं था, हमें कोई लिटरेरी एविडेंस मिले ही नहीं, ठीक है। Not knew the art of writing, not did they live in cities, cities में नहीं रहते थे, गाँव में रहते थे। As the people of bronze age did, bronze age मतलब हड़प्पा की बात हो रही है जो कल देखेंगे, ये लोग शहर में रहते थे, ठीक है।
At several places in the upper Gangetic basin, these objects have been discovered in association with ochre colored pots. ये इंपॉर्टेंट है, तभी तो यहाँ पे ना हाईलाइट कर रखा है, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा ऑकरे कलर्ड पॉटरी यहाँ पे यूज हो रही है। कहाँ पे? At several places in the upper Gangetic basin के जो हमारी कुछ चालकोलिथिक साइट हैं जहाँ पे कॉपर स्मिथ यानी कॉपर, अ, के जो टूल्स वगैरह बनाने का काम होता था, ठीक है, तो वहाँ पे हमें देखने को मिलता है क्या, ऑकरे कलर्ड पॉटरी। तो वैसे तो ब्लैक एंड रेड देखने को मिलती है सारे जगहों पे, बट यहाँ पे अपर गैंजेटिक बेसिन में ऑकरे कलर्ड पॉटरी, ठीक है। The people who use the, uh, uh, copper hoards led a settled life. Copper hoards का जो यूज़ करते थे वो सेटल्ड लाइफ जीते थे। एंड, uh, ठीक है, और ये द्वाब क्या होता है? द्वाब होता है दो लैंड के बीच का जो एरिया होता है उसको द्वाब बोलते हैं, ठीक है। तो and were one of the earliest primitive agriculturist थे, ठीक है, प्रिमिटिव एग्रीकल्चर करते थे। और ध्यान रखना कि, अ, चलो अभी तो मैं इस चीज़ को नहीं बताऊंगा, नहीं तो फिर आप क्वेश्चन आपके लिए आसान हो जाएगा। क्वेश्चन अभी जो मैंने रखा है उसको आप करिएगा, ठीक है। अर्लीस्ट प्रिमिटिव एग्रीकल्चरिस्ट थे। प्रिमिटिव एग्रीकल्चर का मतलब क्या होता है? बहुत जो पुराने स्टोन, पुराने टेक्निक का यूज़ कर रहे हैं अभी भी, ठीक है। Most ochre coloured pottery sites are found in the upper portion of Doab. Doab कहाँ पे? गंगा बेसिन के पास में ही ऑकरे कलर्ड पॉटरी देखने को मिलती है, ठीक है। और, और क्या लिखा हुआ है? Many copper cells have been found in the Khetri zone. तो खेतरी वही माइंस है आपकी राजस्थान की, मैंने बताया था। मलजखंड है आपकी मध्य प्रदेश में, ठीक है। मलजखंड भी लिख देता हूँ यहाँ पे मैं, मलजखंड। वैसे तो ज्योग्राफी में पढ़ेंगे सब ये, ये मलजखंड कहाँ पे? मध्य प्रदेश में, ठीक। चलिए भाई, हाँ, when ochre, when ochre coloured settlements using copper age disappear, the Doab does not show much habitation till about thousand B C तक दोआब में हमें ज़्यादा वेजिटेशन देखने को नहीं मिला। अब यहाँ पे दोआब में क्या आएंगे, जब मेटल आ जाता है, आयरन मिल जाता है वैदिक एज में, तब यहाँ पे हमें देखने को मिलता है वैदिक एज में, और वो भी लेटर वैदिक एज में। हम पढ़ेंगे 1500 से लेके 600 बीसी चलता है वैदिक, और वैदिक में भी 1500 से लेके 1000 तक चलेगा अर्ली वैदिक, और 1000 से लेके 600 तक चलेगा लेटर वैदिक। तो यही लेटर वैदिक में यहीं पे आयरन मिलता है, तब जाके हैबिटेशन मिलता है दोआब रीजन में। नहीं तो खुद ही सोचो, कॉपर से थोड़ी ना काट लेंगे पेड़ों को बड़े बड़े, खुद ही सोचो, ठीक है। तो तभी बाद में मिलता है। We learn of some habitation of people, और यहाँ पे तो ये क्या था, थोड़ा सा ये यूज़ करने लग गए थे दोआब रीजन में, इसलिए दोआब में रह पा रहे थे अभी तक, क्योंकि थोड़ा सा कॉपर स्मिथ यूज़ कर पा रहे थे, मतलब कॉपर के टूल्स कुछ बना पा रहे थे, ठीक है। तो we learn of some habitation of people using black and red ware, but their habitation deposits are so thin and antiques are so poor that we can not form a clear and distinct idea of their cultural equipment. In any case, in the upper portion of Doab, in the upper Gangetic Basin, the metal age really begins with the settlement of the copper using ochre colored pottery. तो दोआब रीजन में ochre colored pottery मिलती है, बाकी जगह ब्लैक एंड रेड देखने को मिलती है। खत्म हो गया lecture. Which metal did the Indians first use? Copper. Give an account of the Indian culture in the stone copper phase. तो ये आपका पूरा है माइंड मैप, देख सकते हैं साइट्स हैं वेस्टर्न महाराष्ट्र में जॉर्वे, जॉर्वे नेवासा, दैमाबाद, सबसे बड़ी दैमाबाद है आपकी, ठीक है। साउथ ईस्टर्न राजस्थान, अहर गुलुंद, बानस वैली में आपको देखने को मिलेगा। मालवा का था Iran, western Madhya Pradesh, eastern India में चिरांद, बुर्दवान और मिदनापुर में देखने को मिलेगा आपको।
चिरान, बुर्दवान और मिदनापुर साइट भी मैंने वहाँ पे आप हम लोगों ने देखी थी, ठीक है। रटनी नहीं है, बस देख लेनी है सो that आ जाए तो आपको आना चाहिए बस, ठीक है। पॉटरी ब्लैक एंड रेड और ऑक्रे कलर, ब्लैक एंड रेड कहाँ, बाकी जगह ऑक्रे कलर कहाँ पे, दोआब रीजन में। Facts, first metal discover copper, rural community थी, ठीक है, रूरल कम्युनिटी थी, अर्न बरियल प्रैक्टिस करते थे, ठीक है। Don't know about horse and burn bricks. Question करो, consider the following statement about the Jorwe culture of the Deccan. Pause करो वीडियो को, करो। It covers, ये इसी बार का CDS का क्वेश्चन है, इस बार का CDS का क्वेश्चन है, मतलब, मतलब क्या, इसी बार का CDS क्वेश्चन है, CDS 124 का क्वेश्चन है ये। तो अब ये देखिए, इट कवर्स प्रैक्टिकली दी, एक सेकेंड को, it covers practically the whole of the modern Maharashtra except the coastal district. तो बिल्कुल सही है, अगर यहाँ पे whole of almost Maharashtra cover था, बट कोस्टल एकदम कवर नहीं था, सही है। The Pravara Godavari valley seems to have in the, uh, been the nuclear zone. तो वही अभी देखा, प्रवरा, जॉर्वे, जॉर्वे न्यूक्लियर था, पहला डिस्कवर हुआ था, तो ऑब्वियस सी बात है न्यूक्लियर जोन होगा, ये तो सही होना ही होना है, यानी ये हट जाएगा आपका, ठीक है। The large site of this culture yielded evidence of shifting agriculture. तो हमने पूरा पढ़ लिया, कहीं पे शिफ्टिंग एग्रीकल्चर हमें देखने को मिला नहीं। और थोड़ा सा यहाँ पे आप ये लॉजिक लगा सकते हैं कि मैंने आपको बताया था कि लोग हिल्स में रहते थे, हिल्स के पास में रहते थे यूजुअली, बस हमें बाद में ही देखने को मिला है दोआब रीजन। यहाँ पे जॉर्वे कल्चर के बारे में बात हो रही है, जॉर्वे कल्चर, तो दोआब रीजन में ही थोड़ा बहुत देखने को मिला कि हिल्स में नहीं है, क्योंकि थोड़ा सा वो कॉपर स्मिथ वगैरह यूज़ करने लग गए थे। तो दोआब मतलब वो अपर गैंजेटिक, जॉर्वे मतलब ये महाराष्ट्र वाली बात हो रही है। तो ये पहले तो बात तो हटाई तो दोआब वाला, और फिर शिफ्टिंग कल्टीवेशन अभी मैंने बताया आपको कि हिल्स के पास रह रहे हैं, यहाँ पे हिल्स पे रह रहे हैं, किस लिए रह रहे हैं, because stones चाहिए इनको, पत्थर चाहिए तभी, नहीं तो अगर पत-, अगर ऐसा होता कि भाई वो लोग कट कर लेते आराम से तो आराम से शिफ्ट होते रहते, क्यों सिर्फ हिल्स के पास ही देखने को मिल रहा है, वो तो आराम से दोआब में जाते, ठीक है रिवर वैली के किनारे रह रहे थे, लेकिन दोआब रीजन में तो पक्का जाते भाग के, क्यों जाते, क्योंकि वहाँ पे तो एग्रीकल्चर और अच्छे से होता। लेकिन क्योंकि अभी उन लोगों को अ, मैं, अभी आयरन की तो डिस्कवरी हुई थी नहीं थी, और शिफ्टिंग का मतलब होता है, जब हम पढ़ेंगे ज्योग्राफी तो हमें थोड़ा सा शिफ्टिंग एग्रीकल्चर के बारे में पता चलेगा। शिफ्टिंग एग्रीकल्चर को हम स्लैश एंड बर्न के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, इसको हम स्लैश एंड बर्न के नाम से भी जानते हैं। इसमें क्या करते हैं, जैसे मान लो ये खड़ा है, मान लो पार्ट ऑफ फॉरेस्ट या फिर पार्ट ऑफ लैंड है, पेड़ वगैरह काट देंगे, जला देंगे। अब काटने के लिए पेड़ अच्छे खासा वो भी तो चाहिए, लोहे के बने हुए इंस्ट्रूमेंट्स, तो वो तो होंगे नहीं। तो उस लॉजिक से, अभी वैसे तो आंसर किया ही नहीं है, बट उस लॉजिक से ही आपका तीसरा गलत होना चाहिए, option number B, 1 and 2 only, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका हड़प्पा, ये हम कल पढ़ेंगे बिकॉज कंटेम्प्रेरी जो थे, अभी हड़प्पा देखेंगे, हड़प्पा के साथ ही ये लोग भी रह रहे थे। तो ये गणेश्वर, जोधपुरा कल्चर, आहर बानस कल्चर, कयाथा मालवा, ईरान, और ये जॉर्वे कल्चर है पूरा। कोस्टल कोंकण को अगर छोड़ दें तो बाकी पूरे एरिया में कवर हो रहा है। यहाँ पे लेक्चर होता है ख़त्म।
कल देखेंगे हड़प्पन सिविलाइजेशन। इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा जो लोग बैच में और प्राइवेट टेलीग्राम ग्रुप में भी अपलोड करवा दिया जाएगा ये। And it was kind of demo lecture, तो ये आपको देखने को मिल रहा होगा यूट्यूब पे भी। ऑलराइट, thank you, धन्यवाद, मिलते हैं कल, करते हैं हड़प्पन सिविलाइजेशन। कैसा लगा लेक्चर कमेंट में आप ज़रूर बताइएगा फीडबैक, एंड uh, किसी का कुछ डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हैं। एंड बाकी अगर किसी को एनरोल करना है एप्लीकेशन मतलब बैच वगैरह में, तो आप परमार अकेडमी ऐप को डाउनलोड करके या फिर W W W dot Parmar academy dot in website का यूज़ करके, बाकी मैंने सारी चीज़ें बता रखी हैं, पिछले वीडियो को आप चेक कर लीजिएगा कैसा क्या सारी चीज़ें रहने वाली, पूरा शेड्यूल कैसा क्या रहने वाला, वो सब PARMAR OFFICERS टेलीग्राम पे अपलोडेड है। तो PARMAR OFFICERS को ज्वाइन कर लीजिएगा। इस पर बेस्ड क्विज रात को आठ बजे PARMAR OFFICERS के टेलीग्राम चैनल पे कंडक्ट होगी। हर चैप्टर जो पढ़ेंगे हर दिन क्विज होगी, जो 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 जिस जिस दिन हम, हमारी क्लास होगी, ठीक है। और संडे को पूरा ओवरऑल टेस्ट होगा, ठीक है। एंड बाकी तो कोर्सेज में समागम टू पॉइंट ओ करके आपको मिल जाएगा, ठीक है। Thank you, धन्यवाद।